तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में हमसे क्या पूछा गया है, what is reverberation, how can it be reduced. तो सबसे पहले हमें यहाँ पे बताना है कि reverberation होता क्या है, उसके बाद हमें यहाँ पे बताना है कि हम इसको कैसे कम कर सकते हैं। तो जो यहाँ पे बड़े-बड़े हॉल होते हैं उसमें जो साउंड्स होते हैं वो यहाँ पे ज़्यादा देर तक सुनाई देती है, क्योंकि वहाँ पे होता क्या है, रिपीटेड रिफ्लेक्शन होता है, और जो यहाँ पे रिपीटेड रिफ्लेक्शन होता है वो यहाँ पे वॉल से होता है, सीलिंग से होता है, और जो यहाँ पे हॉल का फ्लोर होता है, नीचे की साइड जो फ्लोर होता है उससे होता है, और उसी को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, reverberation बोलते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे एक्सेसिव reverberation है इसको कम करने के लिए यहाँ पे अलग-अलग मेथड्स यूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पे कुछ मेथड्स हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं जिससे कि जो हमारे यहाँ पे reverberation है वो यहाँ पे रिड्यूस हो सकता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पैनल्स की बात कर लेते हैं जो यहाँ पे सीलिंग्स में लगाए जाते हैं, उसको हम यहाँ पे कंप्रेस्ड फायर बोर्ड का बना सकते हैं, जिससे कि जो हमारे यहाँ पे reverberation है वो हमारे यहाँ पे रिड्यूस हो सके और जो साउंड वेव्स है उसको वहाँ पे वो आसानी से एब्जॉर्ब कर पाए। दूसरा, हम यहाँ पे फ्लोर्स पे कारपेट लगा सकते हैं जिसकी वजह से जो साउंड वेव्स है वो भी यहाँ पे क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर पाए। तीसरा, हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, डोर्स और विंडोज़ पे हम यहाँ पे हैवी कर्टन्स लगा सकते हैं। जो पर्दे हैं वो हम यहाँ पे हैवी लगा सकते हैं, कहाँ पर, दरवाजे पर और खिड़कियों पर, जिससे कि जो साउंड वेव्स है वो हमारे यहाँ पे क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर पाए और जो reverberation है वो यहाँ पे ज़्यादा देर तक ना रहे। चौथा, यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जो बड़े-बड़े हॉल होते हैं या ऑडिटोरियम्स होते हैं उसमें जो सीट्स होती हैं वो हम यहाँ पे ऐसे मटेरियल का बना सकते हैं जिससे कि वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा साउंड जो है वो यहाँ पे क्या हो, एब्जॉर्ब हो सके। तो आप इस तरीके से यहाँ पे reverberation को रिड्यूस कर पाएंगे और वहाँ पे साउंड्स की ओवरलैपिंग से हम यहाँ पे बच पाएंगे। होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर भी समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।